आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो खीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ आइडेंटिफाइ इनकरेक्ट पेर ए लेक्टिन्स, कॉनकेनवेलिन, ए बी, ड्रक्स, रैसीन, सी, अलकेनोइट्स, कोडीन, डी, टॉक्सिन, आर्विन चार मैचिंग दिये हैं और पुछा एक इनमें से कौनसा जो पेर है, यह मिसमैच्ट है, कौनसा इनकरेक्ट है तो यह जो लेक्टिन्स, ड्रक्स, अलकेलोइट्स और टॉक्सिन है, यह सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है secondary metabolites, इसका मतलब यह, कि इनका जो है, कोई direct role नहीं है, growth and development में, of the organism, no direct function in growth and development, यह additional features provide करते हैं, उस host organism को, तो अगर हम एके करके देखें, तो lectins, concan valine A, तो यह जो match है, यह सही है, जो lectins होते हैं, यह carbohydrate binding proteins होते हैं, carbohydrate binding proteins, और उसका ही एक example है, concan valine A, तो यह जो match A सही है, फिर B जो है, वो है drug racing, तो यह जो match है, गलत है, क्योंकि जो ricin है, यह toxin है, यह toxin की category में आता है, अगर हमें drugs का ही example quote करना है, इसके लिए हम लिख सकते हैं, windblastin, windblastin and curcumin, यह जो दो हैं, यह drugs हैं, तो यह जो pair है, यह mismatched है, फिर C कहता है, alkaloids codeine, तो यह जो match है, यह भी सही है, अगर alkaloids का एक और example देना हो, तो हम morphine कह सकते हैं, यह दोनों जो हैं, वो alkaloids के example, तो यह जो pair है, यह भी सही सही से match, फिर D कहता है, toxin are being, तो जो toxins होते हैं, वो वैसे substances होते हैं, जो कि directly harm करते हैं, direct harm to living organisms, और इसका जो example code किया गया है, आयर बिन यह भी सही है, इसका ही एक दूसरे example है, राइसिंग, तो यह pair भी सही है, तो B is the correct option, thank you. आउट आट चार्सो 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 पर.